इस नियूस इस को स्पॉंसर्ट बाइ अल्दी मसल हन्ड़ परसेंट अथेंटिक सप्लीमेंट स्टूर्ड आशी फैशन स्टूडियो सोम्वार को वन विभाग की तेज्वी वार्शिक परदेश स्तरिय खेलकुद प्रतियोगिता का आयोजन जिलामंडी के परदल मेरान में परदान मुख्य अड़ नेपाल वन अजेश वास्तप ने किया प्रतियोगिता के शुभारम अपसर पर मुख्यतिती नीमार्च पास्ट के सलामेली और प्रतियोगिता का विदिवत शुभारम किया इसके उपरांत आयोज को द्वारा मुख्य अतिती को शौल तोपी और समरीती चिन देकर सम्मानित क्या गया मुख्य अतिती अजेश्र वास्तव ने प्रतियोगिता में आये परदेश के सभी खिलाडियों को शुब कामनाई दी और खेल को खेल की भावनां से खेलने का अग्रह किया है बन विफाग द्वारा हर वर्ष खेल कुद प्रतियोगिता अयोजित की जाती है जिससे बन विफाग के करमचारी ड्यूटी के साथ खेल के प्रति भी अगरसर हो सके 23rd राज इस्तरी खेल कुद प्रतियोगिता है इनमें आयोजिकों को और सभी टीमों को मैं शुब कामनाय देता हूं और उमीद करता हूं कि यह जो तीन दीन है इसमें टीम भावना के साथ यह लोग इस पूर्स में प्रतियोगिता में भाग लेंगे और वन विफाग की जो अच्छे खिलाली है वो आगे आएंगे इसमें ताकि हम लोग इसको इनको जो अच्छे खिलाली है इनको नेशनल लेवल पर भी बेचेंगे ताकि वो हिमाचल प्रिश का नाम रूशन कर सकेंगे इस बार 13 टीमें इस प्रतियोगिता में भाग ले रही है और पहली बार महिलाओं की टीमें भी इसमें भाग ले रही है प्रतियोगिता में कबटी बॉली बॉल और बास्केट बॉल में महिला खिलाडियों की टीमें अपनी प्रतियोगिता में 800 के करीब खिलाडी भाग ले रहे हैं जिसमें forest worker से लेकर परधान मुख्यवन और नेपाल तक के अधिकारी शामिल है यह सभी एक टीम की रूप में मैदान में उतर कर अपनी प्रधिवा के जोहर दिखाएंगे जोगता में फाग लेना जो है एक रूटीन है प्रधान मुख्या राणियापाल हैड़ा फॉरस्पोर्स महदा की अनुसंसा पर महिनाएं जोप इवेंट्स जैसे कवर्टी बास्केट बॉल वॉलिबॉल एवाम रस्षा कसी में पहली बार अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित कि अपनी तरफ से आप सभी का यहां पर पदाने पर हार देख स्वाधत करता हूं के चैनल के लिए मंदी से ब्यूरो रिपोर्ट